नमस्कार, मैं हूँ शेफाली
और मैं हूं अनुराग।
और अब विधानसभा चुनाव की बात। इस साल पांच राज्यों में चुनाव होने हैं, madhyapradesh, chattisghar, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम। और विधानसभा चुनाव का शंखनाद जो है चुनाव आयोग ने फूंक दिया है। यूं तो हर राज्य का चुनाव अहम है, लेकिन hindi भाषी राज्य जैसे madhyapradesh, chattisghar और राजस्थान, पूरे देश की नजर इस पे टिकी हुई है। इसे देश में सत्ता का सेमीफाइनल करार दिया जा रहा है, क्योंकि अगले साल आम चुनाव होने हैं। तीनों राज्यों में मुख्य मुकाबला भाजपा और कांग्रेस के बीच में है। सर
देखिए, जो स्थितियां अभी तक बनी हुई हैं और जिस तरह के सर्वे आ रहे हैं, हमारे भी रिपोर्टर्स काम करते हैं, हम देखते हैं कि madhyapradesh में बहुत कांटे का मुकाबला है, राजस्थान में कांटे का मुकाबला होगा, इसकी संभावनाएं हैं।
जी। जी।
chattisghar में bjp को कुछ मिलने वाला नहीं है, अभी तक ये नज़र आ रहा है। chattisghar के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जो काम किया है और जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, chattisghar में कांग्रेस की सरकार बनेगी ऐसा अभी प्रतीत होता है।
जी। जी।
लेकिन madhyapradesh और राजस्थान को लेकर हम कह सकते हैं कि दोनों जगह का, कांटे का मुकाबला है और बाकी hindi भाषी इन दो राज्यों पे खास करके लोगों की निगाहें रहेंगी।
बिल्कुल। तो madhyapradesh में जहां भाजपा की सरकार है, वहीं chattisghar और राजस्थान में कांग्रेस का राज है। madhyapradesh में मतदान मैं आपको बता दूं 17 नवंबर को होना है, नतीजा 3 दिसंबर रविवार को आना है।
अच्छा, chattisghar में शेफाली क्या है कि दो बार में मतदान होगा, सात नवंबर को और सत्रह नवंबर को।
जी।
नक्सलाइट इलाका है, आर्म फोर्सेज जो होते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज होते हैं, उनको डिप्लॉय करना होता है, तो उस दृष्टि से दो दौर का चुनाव वहाँ होगा और ये आवश्यक भी है सुरक्षा की दृष्टि से।
जी। जी। नतीजा वहां भी 3 दिसंबर को। राजस्थान की बात बता दूं आपको तो 23 नवंबर गुरुवार को वहां मतदान होना है और नतीजा 3 दिसंबर को मिलेगा।
तेलंगाना में भी ये स्थिति है कि तीस नवंबर को चुनाव होगा और तीन दिसंबर को परिणाम आएंगे। तेलंगाना में भी बड़ा कश्मकश का माहौल है, मोदी साहब ने खूब सभाएं की हैं वहाँ पे और वहाँ के मुख्यमंत्री को लेके भी तमाम सारे आरोप प्रत्यारोप चलते रहे हैं, लेकिन रोचक मुकाबला तेलंगाना का भी है।
बिल्कुल। मैं आपको मिजोरम का भी बताती चलूं कि 7 नवंबर को वहां पर मतदान है और 3 दिसंबर को रिजल्ट आ जाएगा। अनुराग जी, भाजपा ने सत्तावन नामों वाली अपनी चौथी प्रत्याशी की लिस्ट भी जारी कर दी है और लगभग वो नाम है जो पहले से।
देखिए, bjp ने पहली सूची जारी करके सबको चौंकाया था कि इतनी जल्दी सूची जारी की जा सकती है। दूसरी सूची जब bjp ने जारी की तो और ज़्यादा चौंका दिया था। उसमें जो नाम दिए थे, कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र सिंह तोमर, फग्गन सिंह कुलस्ते, रीति पाठक, प्रहलाद सिंह पटेल, गणेश सिंह, हाँ, एक
तब तब एकदम से ये लगा था कि madhyapradesh में किसी को कुछ ज्ञान ही नहीं है, सब दिल्ली से हो रहा है।
जो जो लोग लोगों को अपने पट्ठों को, अपने जूनियरों को, अपने शागिर्दों को, चेलों को टिकट दिलवाने वाले थे, उन सबको टिकट पा गए और बड़े संकट में आ गए उसके बाद।
जी। चेलों को वो खुद और वो अपने ही चेलों को और अपने ही बेटों को जवाब देने लायक नहीं बचे।
ये पहली बार ऐसा हुआ कि जिसको टिकट मिला वो अपने टिकट को पचा नहीं पा रहा है, क्योंकि उनके बेटे लड़ने वाले थे, किसी के किसी के शागिर्द लड़ने वाले थे, तो सारी उलटफेर मोदी साहब ने और अमित शाह ने मिलकर कर दिया।
जी।
लेकिन उसके बाद एक सिंगल नाम आया मोनिका शाह भट्टी का, और मोनिका शाह भट्टी का नाम आया, उनको अमरवाड़ा से बीजेपी ने अपना प्रत्याशी बनाया। उनका एक वीडियो वायरल हुआ है हुक्का गड़गड़ाते हुए, उसकी आज बड़ी चर्चा है और मोनिका का ये कहना है कि ये वीडियो मेरा नहीं है। उसके बाद है ना
<laughs> जी, उसके बाद चर्चाएँ फिर आम हो गई कि पता नहीं अब क्या खास होने वाला है मध्य प्रदेश में।
क्या हो, होने वाला है। लेकिन अभी जो सूची आई है, पहले जितना चौंकाया बीजेपी ने, इस बार की सूची ने निराश किया है, क्योंकि इसमें सब पुराने नाम है।
बिल्कुल।
उम्मीद ये की जा रही थी कि अगर कांग्रेस से वाकई बहुत शिद्दत से मुकाबला करना है तो तमाम मंत्रियों के, कई लोगों के आपको नाम काटने पड़ेंगे, उसके बाद आपके लिए कुछ आसानियाँ होंगी, ऐसा राजनीतिक प्रेक्षक मान रहे थे। लेकिन मोदी शाह की टीम ने इसको भी झुटला दिया, उन्होंने फिर सारे पुराने लोगों को दे दिए। आज जो नाम घोषित हुए उसमें सबसे बड़ा नाम है shivraj singh chouhan साहब का, मुख्यमंत्री है मध्य प्रदेश के, बुधनी से उनको प्रत्याशी बनाया है।
बुधनी जी।
दतिया में नरेंद्र नरोत्तम मिश्रा साहब, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा को बनाया है।
नरोत्तम जी।
अटेर में अरविंद भदौरिया को।
जी।
आप देखें कि जो पूरा कमल पटेल को, तो जितने पुराने नाम हैं सारे के सारे रिपीट किए हैं और कुल 136 प्रत्याशी हुए हैं और आज वाले सत्तावन हैं।
हरदा में कमल पटेल जी। जो पुराने जी जी।
आज वाले जो सत्तावन हैं उसमें आपको कुछ नया नहीं मिलेगा। आप लगातार बात करती हैं टेलीविज़न पे महिला शक्ति, महिला सशक्तिकरण और बीजेपी के महिलाओं को तैंतीस फीसदी वोट देने की, आपको लगता है
अभी तक जो लिस्ट जारी हुई है अनुराग जी, मैं आपको उसमें जानकारी दे दूँ कि कुल सत्रह महिलाओं को टिकट दिए गए हैं। परसेंटेज की बात करूँ तो ये साढ़े बारह परसेंट होती है अभी तक की जारी लिस्ट के हिसाब से।
माने बीजेपी जो कहती है उसको अभी कर नहीं रही है।
जी।
उनका भी मानना यह है कि जब ये बिल पास हो जाएगा, इस पर सब हो जाएगा दो हज़ार उनतीस तक, तब देंगे, नहीं तो तैंतीस परसेंट का असर इसमें दिखना चाहिए था।
नहीं अनुराग जी, ये बिल्कुल वैसा ही है, प्रथा है जैसे राम मंदिर बनेगा बनेगा करके दो तीन चुनाव निकालने के बाद बन गया पे चुनाव निकाल दिया, अब रामलला वहाँ विराजमान होंगे, पूजन होगा, फिर ये वाला चुनाव निकल जाएगा। और वैसे ही अभी तैंतीस प्रतिशत महिलाओं की बात हुई, होगा अगले साल तक होगा, फिर लड़ा जाएगा चुनाव।
लेकिन अभी महिला अभी महिलाओं को बीजेपी में जो महिलाएँ बहुत एक्टिव हैं, राजनीति में काम कर रही हैं, और उनको तैंतीस परसेंट के बाद उम्मीद भी बनी थी कि उनको टिकट मिलेंगे, लेकिन 136 जो टिकट अब तक जारी हुए हैं बीजेपी के, उनको देखें और जैसा शेफाली बता रही हैं कि कुल परसेंटेज बारह तेरह के बीच में कुछ है,
मुद्दे हैं जी। जी, अभी तक जो 136 प्रत्याशी घोषित हुए हैं उसके हिसाब से अगर मैं परसेंटेज निकालूं तो वो परसेंटेज साढ़े बारह परसेंट होती है।
साढ़े बारह परसेंट होता है।
जी।
तो मैंने जैसा बीजेपी ने कहा था कि कुछ देखने को मिलेगा, उतना देखने को महिलाओं के लिए भी नहीं मिल रहा है।
नहीं, वही मैं अनुराग जी फिर रिपीट करूँगी कि चर्चाएँ बड़ी आम थी कि कुछ खास होगा, लेकिन ये जो चौथी लिस्ट निकली है बड़ी ठंडी और
राजनीति में कहने के लिए लाडली बहना है, लेकिन जब टिकट बांटने की बारी आई तो बहनाएँ उतनी लाडली नहीं निकली, ये कहा जा सकता है।
बड़ा गंभीर मुद्दा है अनुराग जी, महिलाओं पे कभी और चर्चा होगी, लेकिन बात सिर्फ़ उतनी सी होती है कि महिलाओं को इस्तेमाल करके उनके नाम पर चुनाव ज़रूर लड़ा जा रहा है, लेकिन जहाँ महिलाओं को एक मंच देने की या एक पद देने की बात आती है तो उसके संग कंट्रोवर्सी जोड़ के उनको बाहर कर दिया जाता है।
सत्ता में भागीदारी नहीं दी जा रही। अब मैं आपको बताऊँ, बड़ा रोचक आप कह रही थी, अटेर में अरविंद भदौरिया, ग्वालियर ग्रामीण में भरत सिंह कुशवाहा, ग्वालियर में प्रद्युमन सिंह तोमर, दतिया में नरोत्तम मिश्रा, खुरई में भूपेन्द्र सिंह, सुर्खी में गोविंद सिंह राजपूत, रैली में गोपाल भार्गव, ये सारे के सारे नाम रिपीट हुए हैं।
ये सब रिपीट हो गए, रिपीट हुए जी।
और जितने भी नाम हम सत्तावन नाम देखें तो इसमें कुछ नयापन नहीं है। जो लोग बहुत बीजेपी के निर्णयों से चौंकते थे उनको इस सत्तावन नामों से बहुत निराशा हाथ लगी होगी, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल। पहली लिस्ट जब आई थी अनुराग जी, आपने ध्यान दिया होगा, तो वो सारे नाम थे जिन पे ऑलरेडी कांग्रेस के विधायक विराजमान थे। तो बीजेपी ने जब लिस्ट जारी की तो लोगों को थोड़ा झटका लगा।
नहीं, उसमें उसमें एक मैसेज कन्वे हुआ था कि बीजेपी मुकाबला करने आ रही है तैयारी में आपसे पहले।
दूसरी लिस्ट में भी बहुत बड़ा झटका। बिल्कुल बिल्कुल।
और जब हम बात करें तो आप देखिए कांग्रेस की अभी तक लिस्टों के अते पते नहीं है।
जी अनुराग जी, मैं एक चीज और बोलूँगी, जो अभी आप लिस्ट पढ़ रहे थे या जो भी 136 नाम जारी हुए हैं, इसमें से कुछ मंत्रियों के टिकट रिपीट हुए हैं, कुछ विधायकों के हुए हैं, लगता है आपको कि सारे के सारे चुनाव जीत जाएँगे?
यकीनन मैं कहूँगा कि सारे तो नहीं जीतेंगे, क्योंकि बीजेपी की जो सर्वे हैं इस लास्ट वाली लिस्ट में जो नाम है इसमें कुछ मंत्री कुछ विधायक ऐसे हैं जिनको बीजेपी ने ही हारा हुआ माना था, उसके बावजूद उनको टिकट दिया गया है।
जी।
तो ये कह सकते हैं कि कहीं बीजेपी संगठन का, बीजेपी की जो नेता हैं या जो मंत्री हैं, उनका दबाव काम कर गया है दिल्ली पर।
आपको लगता है कि दिल्ली पे शिवराज जी का वो दबाव भी काम कर दिया जो मंच पर बार-बार जनता के बीच में जाके कह रहे थे चुनाव लड़ूं या नहीं, सीएम बनूं या नहीं?
मैं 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 शेफाली जी दो चीज़ स्पष्ट करूं। अभी तक ये माना जा रहा था कि narendra modi साहब और अमित शाह साहब ऐसा फैसला कर सकते हैं कि madhyapradesh के एक भी मंत्री को टिकट ना दें और सब कुछ नया कर दें जैसा गुजरात में हुआ था।
जी।
या ये भी संभव माना जा रहा था कि shivraj singh chouhan से कहें कि आप स्टार प्रचारक बनिए, आप पूरा चुनाव संभालिए और आपके पुत्र कार्तिकेय को बुदनी से टिकट दे देते हैं, चीज़ें कुछ नई हो जाएंगी।
लेकिन लगता है आपको कि शिवराज जी को टिकट देने के बाद, उनको चुनावी मैदान में उतारने के बाद फिर वो सीएम की दौड़ में आ गए हैं?
देखिए, वो मुख्यमंत्री हैं, वो सीएम की दौड़ में तो हमेशा रहे हैं, उनको नकारा नहीं जा सकता।
जी।
आज भी बीजेपी के पास जितने नेता हैं उनमें madhyapradesh में सर्वाधिक पॉपुलर, सबसे ज़्यादा लोकप्रिय व्यक्ति, सबसे ज़्यादा संवेदनशील राजनेता अगर कहते हैं तो शिवराज सिंह को ही माना जाता है। तो शिवराज सिंह उस दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, उनको उनको नज़रअंदाज नहीं कर सकती बीजेपी।
लेकिन नहीं, बीजेपी नजरअंदाज बिल्कुल नहीं कर सकती, लेकिन बीजेपी अब इस बार उनके नाम पर चुनाव लड़ने को भी तैयार नहीं है। मन में मोदी है का डायलॉग चल रहा है।
जो गीत आया bjp का वो यही था कि एमपी के मन में मोदी है, उससे ज़ाहिर होता है कि शिवराज के प्रति अब पहले जैसा चमत्कार bjp के बड़े नेताओं को नहीं लगता है। तमाम मंत्रियों से भी बात होती है तो वो शिवराज की मुखालफत करते हैं, क्योंकि bjp का जो सिस्टम है उसमें जो भी प्रमुख है उससे जुड़े रहना पड़ता है। तो तमाम लोग शिवराज जी के आपसे भी चर्चा होती होगी तो उनको दाएँ बाएँ करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनके ऊपर ईश्वर कृपा ज़्यादा है तमाम नेताओं से, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि गोपाल भार्गव बहुत तजुर्बेकार हैं। अभी उन्होंने तीन दिन पहले कहा,
अभी जैसा कि गोपाल भार्गव ने कहा कि ये मेरा आखिरी चुनाव होगा और मेरे गुरु ने आदेश दिया है कि इस बार चुनाव लड़ो, ये तुम्हारा आखिरी चुनाव होगा और तुम मुख्यमंत्री के पद तक जा सकते हो।
उन्होंने उसमें एक महत्वपूर्ण बात कही कि इस बार पार्टी ने किसी को भी मुख्यमंत्री के रूप में प्रस्तुत नहीं किया है।
जी। नहीं किया है इसलिए।
गोपाल भार्गव जी बहुत लंबे अरसे से इस विधानसभा में हैं, इस सदन को देख रहे हैं, वो नेता प्रतिपक्ष भी रहे हैं और नेता प्रतिपक्ष सामान्य तौर पे माना जाता है कि मुख्यमंत्री पद का दावेदार भी होता है।
जी।
तो गोपाल भार्गव तजुर्बे के हिसाब से सीएम हो सकते हैं, लेकिन जो सीएम बनने के लिए जो जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज चाहिए वो उनकी नहीं है। वो बॉडी लैंग्वेज आपको प्रहलाद पटेल में मिलेगी, वो कैलाश विजयवर्गीय में मिलेगी, वो आपको नरेंद्र सिंह तोमर में मिलेगी।
जी।
तो ऐसा नहीं है कि शिवराज जी अब अकेले सूरमा हैं इस मैदान में, इस महासंग्राम में कि वही मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। अब दावेदार कई सारे और भी हैं।
दावेदार वो भी हो सकते हैं जिनको टिकट ना मिला। मुख्यमंत्री पद की शपथ तो bjp उनको भी दिला सकती है, इसलिए दौड़ में कई ऐसे नाम हैं जो लिस्ट में हैं भी और लिस्ट में नहीं भी।
बिल्कुल यकीनन यकीनन को ऐसा कई बार हुआ है कि पार्टी जिसको चाहती है उसको मुख्यमंत्री बना देती है और छः महीने का समय होता है, चुनाव लड़के वो सदन का सदस्य बनता है, उसके बाद वो कंटिन्यू करता है अपने आप को।
बिल्कुल, इस संभावना से कहीं पे भी इनकार नहीं कर सकते।
इनकार नहीं किया जा सकता। आप आप बहुत बड़ी चर्चा थी दो नामों की कि दो नाम और आएँगे अभी, एक बी डी शर्मा जो bjp के प्रदेश अध्यक्ष हैं और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया की, ये दो नाम आएँगे।
बीडी शर्मा और जी और ज्योतिरादित्य सिंधिया
ये दो नाम अभी भी नहीं आए हैं।
अभी भी नहीं आए हैं और अभी नाम आना बाकी है।
हालाँकि हालाँकि ये माना जा रहा था कि बी डी शर्मा को हुजूर से टिकट दे सकते हैं, तो हुजूर से रामेश्वर शर्मा को कंटिन्यू कर दिया गया है।
रामेश्वर शर्मा।
तो bjp ने कोई बहुत फेरबदल इसमें नहीं किया है और हो सकता है कि बी डी शर्मा के पास चूंकि प्रदेश की जवाबदारी है, उनका लोकसभा में इस्तेमाल करने का मन हो, इसलिए उनको टिकट ना दिया जाए। ऐसा ही ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के साथ भी हो सकता है कि उनको लोकसभा में इस्तेमाल करना हो, वो विनिंग कैंडिडेट हो सकते हैं, जीत सकते हैं, ऐसी संभावना उनमें नज़र आ रही हूँ, तो इसलिए उनको भी चुनाव ना लड़ाया जाए। लेकिन अमित शाह और narendra modi की जोड़ी कमाल कर सकती है, किसी किसी भी किस्म का फैसला कर सकती है। ये जो सत्तावन नाम आए, इन्होंने जाहिर कर दिया है कि वो कुछ भी कर सकते हैं।
अनुराग जी, ये पूरी bjp की चर्चा हुई, थोड़ी सी congress की चर्चा भी कर लें। kamalnath जी चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री का चेहरा वही रहेंगे congress की तरफ से। एक भी लिस्ट जारी नहीं की है।
देखिए, congress ने तैयारी की थी और kamalnath जी की बड़ी इच्छा थी कि चुनाव से दो तीन महीने पहले वो कुछ नाम घोषित कर दें, लेकिन congress में जिस तरह का सिस्टम है वो चाह के भी ऐसा कर नहीं पाए।
जी।
और उसके बाद जब तक उनके कुछ नाम तय हुए, पच्चीस पचास नामों पे चर्चा हुई जो सिंगल नाम थे, अब पचास से बढ़ के वो सिंगल नाम अस्सी हो गए। तो ये था कि इनको जारी कर दें। इसी बीच में श्राद्ध पक्ष आ गया।
और तमाम सारे प्रत्याशियों ने रिक्वेस्ट की कि साहब ये कड़वे दिन हैं, इसमें
कहीं ना कहीं अनुराग जी, मैं इसमें एक चीज और मानूँगी कि इस बार का चुनाव जो है सनातन के नाम पे लड़ा जा रहा है और इस बीच अगर kamalnath जी चुनाव ये प्रत्याशियों की लिस्ट घोषित कर देते तो एक बिल्कुल बिल्कुल कि वो मानते भी नहीं है कि कड़वा पक्ष ऐसा होता है जिसमें नए काम नहीं किए जाते, तो कहीं ना कहीं kamalnath जी को इस ये कारण रहे होंगे।
प्रत्याशी घोषित करते तो ये कहा कहा जाता है कि वो धार्मिक मामलों को भी नहीं मानते हैं। और अब देखिए दो चीज़ें और देखिए कि bjp ने कड़वे दिन है तब भी लिस्ट जारी कर दी, लेकिन वो लिस्ट जारी करने की शुरुआत बहुत पूर्व से कर चुकी थी, इसलिए उसका हाँ इसलिए उनको दिक्कत नहीं थी।
पूर्व से कर चुके थे, गणेश चतुर्थी के आसपास से कर चुके थे।
लेकिन congress की भी तैयारी अंदर ही अंदर खूब है, ऐसा नहीं है कि bjp के लिए बहुत आसान होगा चुनाव। congress बहुत आ, कड़ी टक्कर देगी। और मेरा आकलन ये कहता है कि जो लोग 150, 160, 140 की बातें कर रहे हैं सब हवा हवाई बातें हैं। जिस धरातल पे 2018 का चुनाव हुआ था उसी धरातल पे 2023 का चुनाव होगा। बहुत नेक टू नेक चुनाव होगा, जो भी जीतेगा उसको बहुत दम लगानी पड़ेगी और bjp के लिए कहीं आसान नहीं है, congress के लिए भी बहुत आसान नहीं है, दोनों के लिए दुश्वारियां हैं। अब जब नाम सामने आ जाएंगे उसके बाद हम बता सकते हैं कि कौन कितनी सीटें जीत सकता है।
और कहीं ना कहीं जो मंत्री पद पे बैठे हुए थे उनके लिए टक्कर थोड़ी सी टफ है और इतना आसान नहीं है bjp को कि वो क्लीन स्वीप कर दे।
टफ है।
हालात बेहद ऊपर नीचे हो रहे हैं, कहीं congress की सरकार बनते दिखाई देती है तो कहीं bjp की सरकार बनते दिखाई देती है, लेकिन दोनों में से किसकी सरकार बनेगी ये तो तीन दिसंबर को ही पता चलेगा। अनुराग जी, चर्चाएं तो यूं ही चलती रहेंगी, congress की लिस्ट का इंतजार है। हम आपसे यूं ही किसी ना किसी चर्चा पर मिलते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
आप देखते रहिए dakhal news।
आप देख रहे हैं dakhal news।